कोरोना संक्रमण को लेकर देश भर में लॉकडाउन जारी है। लॉकडाउन फोर में धीरे धीरे लोगों को बहुत सारी रियायतें दी गई हैं, जिसमें सरकारी नियमों का पालन करते हुए अपने कारोबार को आगे बढ़ाने की छूट मिली है। पटना के जिलाधिकारी कुमार रवि ने इस बाबत कुछ अन्य दुकानों को भी खोलने की इजाज़त दी है। दुकान खोलने वालों के लिए सरकारी नियमों का पालन करना आवश्यक बताया गया है। पटना डीएम कुमार रवि के आदेश के बाद आज पटना के हथुआ मार्केट, खेतान मार्केट और बाकरगंज में चहल पहल देखने को मिली। दुकानें खोलने के बाद ग्राहकों का आना जाना लगा रहा। हालाँकि इस बाबत दुकानदार सुरक्षा और सतर्कता को लेकर काफी चौकस नजर आए। दुकानदारों ने कहा कि सरकार और प्रशासन के द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करते हुए दुकानों को खोलने की इजाज़त मिली है, इसलिए हम इसका पूरा ख्याल रखते हुए ही दुकानों को खोल रहे हैं।
डीएम साहब ने जो अनाउंसमेंट दिया हम लोगों को, वो हथुआ मार्केट व्यवसायी संघ जो है, ये पूरी तरह उनकी बात को 100 परसेंट में 100 परसेंट मान रहा है। हर दुकानों में हम लोगों ने जिलाधिकारी का जो नियम है वो बैनर सटवा दिया गया है। हर दुकानों में हम लोगों ने जिलाधिकारी के हिसाब से हर दुकान को मार्केट के ज्वाइंट सेक्रेटरी के नाते हम जाके चेक कर रहे हैं, कहाँ ग्लव्स नहीं है, कहाँ सैनिटाइज़र नहीं है, कहाँ मशीन नहीं है, ये सारा चीज़ चेक हो रहा है। और सारे जो भी लोग आ रहे हैं हमारे यहाँ, अभी तो मार्केट खुला है तो कस्टमर की कम है, लेकिन जब लोगों को पता चल जाएगा तो लोग आने लगेंगे। तो उस पहले गेट पे सैनिटाइज़र होगा, इसके बाद वो जो आएँगे वो मास्क पहने हैं या नहीं है, बिना मास्क के दुकान के अंदर एंट्री नहीं है। और पहले उनको सैनिटाइज़ किया जाएगा। अगर उनके हाथ में कोई बैग है, कोई सामान है, कोई भी एक्स्ट्रा सामान है उनके पास, तो वो दुकान के बाहर रख देना है। दुकान के बाहर हम लोगों ने एक लड़का, एक नया नौकरी दे रखा है लोगों को कि दुकान के बाहर वो जो कस्टमर आएगी उनका सामान को सुरक्षा करना है, उनका सामान दुकान के अंदर नहीं आएगा। ये हथुआ मार्केट ने पूरी तरह ये इंतज़ाम किया है मार्केट की तरफ से।
आपको बताते चलें कि मंगलवार, बृहस्पतिवार और शनिवार को हथुआ मार्केट के दुकानों को खोलने की इजाज़त दी गई है। तो वहीं खेतान मार्केट में लाल और पीला रेखा के निशान बनाए गए हैं, जिसका मतलब साफ है कि यहाँ दुकानें एक दिन बीच करके खुलेंगी। यही हाल कुछ बाकरगंज का भी है, जहाँ अल्टरनेट डे करके दुकानों को खोलने की इजाज़त दी गई है।
एक दुकान आज खुलेगी, उसके बगल वाली दुकान कल खुलेगी। सभी को इस स्थिति में एक दुकान को ऑरेंज रंग से रंगा गया है और एक दुकान को ग्रीन रंग से। ग्रीन रंग वाले सोमवार, बुधवार और शनिवार शुक्रवार खोलेंगे और ऑरेंज रंग वाले मंगलवार, गुरुवार और शनिवार खोलेंगे। इस तरह से हमारे यहाँ दुकानदार भी बहुत अच्छे और सुसज्जित हैं, जो कि सभी नियमों का पालन करते हुए सब अपने अपने दुकान खोल रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि आप जितने भी ग्राहक घुस रहे हैं या कोई भी कर्मचारी घुस रहा है, कोई दुकानदार एंट्री कर रहा है यहाँ, तो सब सबसे पहले सैनिटाइज होता है, उसके बाद उसका थर्मल ये स्कैनिंग किया जाता है, उसके बाद ही उनको लिया जाता है। और मास्क जो है हम लोगों ने अनिवार्य किया है। मास्क के बिना किसी ग्राहक या कोई दुकानदार या कोई भी कर्मचारी हो, उसको इसकी एंट्री बंद है यहाँ।
और सभी लोग बहुत अच्छे से मान रहे हैं, हमारे यहाँ कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और आप घूम के देख लीजिए, ऐसे आधे दुकान आज खुले हैं, आधे दुकान मार्केट के कल खुले थे, फिर आधे दुकान कल खुलेंगे।
अब दुकान जो है खुलने से थोड़ा सा राहत मिला हम लोग को। हम लोग यही चाहते हैं कि इसी तरह खुलते रहे और हम लोग अपना पेट पोसते रहें। सरकार से हमको यही विनती है कि मेरा जो रोजी रोटी है यही है, घर परिवार सब कुछ इसी से चलता है।
सबसे बड़ी बात यह है कि प्रशासन के गाइडलाइन के बाद दुकानें तो खुलने लगी हैं, लेकिन दुकानदार सुरक्षा मानकों को लेकर बेहद ही चौकस नजर आ रहे हैं। आने वाले ग्राहकों के हाथों को सैनिटाइज करने के बाद ही दुकान में घुसने की इजाजत दुकानदार दे रहे हैं। वहीं जो लोग बगैर मास्क के आ रहे हैं, उन्हें दुकानों में न तो घुसने की इजाजत दिया जा रहा है और न ही उन्हें खरीदारी का लाभ मिल रहा है। कोरोना संक्रमण के बीच महामारी को फैलने से बचाने के लिए मार्केट को सैनिटाइज करने का भी काम जोर शोर से किया जा रहा है, ताकि भीड़ भाड़ के कारण कोरोना संक्रमण के फैलने का खतरा न के बराबर हो। कोरोना संक्रमण को लेकर लॉकडाउन फोर जारी है और इस बीच प्रशासन के तरफ से जारी गाइडलाइन के तहत पटना के प्रमुख मार्केट में चहलकदमी काफी बढ़ गई है। उम्मीद की जा रही है कि धीरे धीरे जिंदगी रफ्तार पकड़ेगी और कारोबार को भी बढ़ावा मिलेगा। दरअसल कोरोना के कारण जारी लंबे समय से लॉकडाउन के बीच कारोबार पूरी तरह से ठप पड़े थे, लेकिन सरकार के तरफ से जारी गाइडलाइन के बाद धीरे धीरे कारोबारियों को राहत मिलने लगी है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि आर्थिक तंगी से जूझ रहे कारोबारी अब धीरे धीरे अपने कारोबार को न केवल रफ्तार दे पाएंगे, बल्कि उनकी जिंदगी की गाड़ी भी अब धीरे धीरे पटरी पर लौट आएगी।